कैसे हैं आप लोग? आप लोग का एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ गया है और आप लोग अच्छी तरह से मन लगा के पढ़ाई कर रहे हैं। जैसा कि देख रहे हैं, Jharkhand council education JAC board के द्वारा Model paper निकाल दिया गया है और आप अपनी पढ़ाई की तैयारी को बरकरार जारी रखें। और ये Class 8 का मॉडल सेट देख रहे हैं और सब्जेक्ट देख रहे हैं इंग्लिश। समय रहेगा आपका एक घंटा और टाइम आपके पास कितना है, एक घंटा, ध्यान रहे साठ मिनट का। और आपके पास अंक कितना होगा, पचास। तो क्वेश्चन कैसा रहेगा तो ध्यान से देखिए, आपके पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा और यहाँ पर क्वेश्चन को देखें, where did the birds lay their eggs, पक्षी ने अंडे कहाँ दिए थे। तो ये आपके पास इस तरह से चार ऑप्शन रहेंगे, तो आपको बताना है कि सही आंसर इसमें से क्या होगा। तो आप जान रहे हैं, तो above the cornice of Keshav के हाउस में ऊपर में अंडे दिए थे, ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की यदि हम बात करें तो who was Keshav sister, तो केशव के सिस्टर कौन थे, उसकी बहन कौन थी, ये आपको पूछ रहा है। तो यहाँ इसका आंसर देंगे मेरे बच्चों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। तीन नंबर क्वेश्चन का रहा है what is Kali's father, तो उसके फादर कौन थे, क्या थे, तो वो आपका बस कंडक्टर थे या क्या थे, स्नैक कैचर थे। तो प्यारे बच्चों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, two thing that are not frozen in Siachen glacier, so इसका सही आंसर क्या होगा बच्चों, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। यदि क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो Sakshi Malik is an Indian, ये जो साक्षी मलिक जो थे ये क्या थी, ये आपको पूछ रहा है। तो इसमें से चार ऑप्शन है, तो देख सकते हैं इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, in which restaurant did Hari start working, यहाँ पर कहा रहा है रेस्टोरेंट में वो हरी क्या क्या था। तो यहाँ पर देखें इसके पास चार ऑप्शन है, प्यारे बच्चों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि why was King John had bad king, so इसका सही आंसर देखिए इस तरह से आपके पास ऑप्शन रहेंगे बच्चों और इसी ऑप्शन से आपको सही आंसर को चुनना है। तो करेक्ट आंसर होगा ये भी सही ये भी सही है, तो एक नंबर ऑप्शन नंबर डी देंगे, सभी सही होगा। क्वेश्चन नंबर आठ की बात करें, हुज बाइस्किल वाज स्टोलन, तो किसने बाइस्किल को चुराया था, तो सही आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी स्नेहा आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, who has compose the poem Bharat our land, तो इसके रचनाकार कौन थे, इसके कवित्री कौन थे पोएम भारत आवर लैंड के लिए, तो इसका सही आंसर होगा option number B Subramaniam Bharati आपके लिए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस की बात करें, environmental children organisation was started कब शुरू किया गया था, तो ये क्वेश्चन आपको बताना है कि किसने शुरू किया था, तो ऑप्शन नंबर बी आपके लिए बच्चों सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें तो यहाँ पर क्वेश्चन को देखें, ये पपी के समूह को क्या कहते हैं, तो लीटर कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा। ये आपके बुक में भी ये क्वेश्चन को दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें तो क्वेश्चन बारह का रहा है कि इनडायरेक्ट स्पीच में कौन सा सेंटेंस है, यहाँ पर देख रहे हैं ये सेंटेंस है, तो इनडायरेक्ट में कौन सा होगा।
तो बच्चों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा। आइए क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, which sentence is the simple present tense. यहाँ पर सिंपल प्रेजेंट टेंस का कौन सा सेंटेंस है ये आपको चुनने के लिए कहा रहा है, तो जल्दी से चुनें। अरे बच्चों इसके लिए सही आंसर आप चुन लिए होंगे, सो करेक्ट आंसर होगा option number one A is right answer. आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह में क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इनडायरेक्ट स्पीच में क्या होगा ये आपको पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर होगा option number A is right answer. Question number पंद्रह की बात करें कि द पॉजिटिव फॉर्म में the coat of the shepherd, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा option number A is right answer. Next question की बात करें कि यहाँ पर दिया है कि इसको यहाँ पर क्या भरना है और ये चार ऑप्शन आपके पास दिखाई दे रहा है, तो इसको जल्दी से बता सकते हैं। सो बच्चों इसका सही आंसर होगा option number one A मैं is right answer. Question number सत्रह की बात करें तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी आपके लिए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करें तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में कौन सा सेंटेंस आपके लिए सही होगा ये आपको पूछा गया है। प्यारे बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा option number C is right answer. Question number दस की यदि बात करें हाउ ब्रेव यू आर, तो इसका सही आंसर क्या होगा कि इसमें से कौन सा चिन्ह का प्रयोग किया गया है, तो इसके लिए सही आंसर होगा option number C exclamatory sentence का ये उपयोग किया गया है, तो इसको याद रखें। आइए क्वेश्चन नंबर बीस की यदि हम बात करें तो यहाँ पर देखें, ध्यान से देखें कि कौन सा करेक्ट रिलेटिव प्रोनाउन है जो आपके सेंटेंस में दिया हुआ है, तो इसके लिए सही आंसर होगा option number C who is right answer. अगर क्वेश्चन नंबर यहाँ की बात करें, यहाँ का था read the following extract and answer the question given below. यहाँ पर कुछ पोएम लिखी हुई है, लाइन लिखी हुई है, इस पोएम को पढ़ना है और यहाँ पर आपका जो सवाल है इसी का सवाल जवाब इसी से करना है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, तो इसका सही आंसर होगा option number C is right answer. तो आपके लिए ऑप्शन नंबर सी रहेगा। और बाईस नंबर क्वेश्चन की बात, this poem is composed by, यानी इसके पोएम जो लिखे हैं तो इसके राइटर कौन है ये पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर होगा नील लेमन होगा, option number C is right answer. Question number तेईस की यदि बात करें कि what did the baby eat, तो इसका सही आंसर होगा option number C is right answer. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस में करा the baby made a sound when at the microchip, तो इसको लिए आंसर कौन सा होगा, तो जल्दी से बताइए प्यारे बच्चों। इसके लिए सही आंसर होगा option number C is right answer. आइए क्वेश्चन नंबर पच्चीस में देखें कि the synonym of the sketch is, इसके लिए पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो सही आंसर होगा option number D is right answer. अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात यदि करें तो यहाँ पर दिया हुआ है कि यहाँ देखें इसको पढ़ने के लिए कहा रहा है और appropriate answer for the following question, यहाँ पर यहाँ पर जो कुछ दिया हुआ है तो इसको पढ़ना है और यहाँ पर नीचे में जो कुछ क्वेश्चन दिया है इस क्वेश्चन में आपको सॉल्व करना होगा। तो प्यारे बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कहता है name the poem from the which of the line, किस पोएम का ये लाइन दिया हुआ है वो आपको पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की बात करें तो यहाँ पर दिया हुआ है कि आंसर कि who was compose this line, तो इसके लिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की यदि बात करें तो the poet wandering lonely as a, तो इसके लिए सही आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर होगा option number B cloud is right answer. उनतीस नंबर क्वेश्चन की बात यदि करें तो द डैफोडिल्स वेयर, तो इसके लिए बच्चों सही आंसर को चुनना है जल्दी से, तो सही आंसर होगा option number C is right answer. तीस में कह रहा है synonym of the word flying, तो इसके लिए सही क्या होगा पर्यायवाची शब्द में? तो इसके लिए सही आंसर होगा option number C is right answer. Question number यहाँ देखें रीड पैसेज में दिया है, इस पैसेज को पढ़ना है और पैसेज को पढ़ने के बाद आपके पास ऐसे ही क्वेश्चन को पूछे जाएंगे कि सही आंसर को निकालना है। तो जैसा कि देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में कहा रहा है name the chapter from where the extract है लाइन, यानी किस चैप्टर का ये लाइन जो लिखा है ये, ये किस चैप्टर का है। तो प्यारे बच्चों इसके लिए सही आंसर होगा option number C is right answer. Question number thirty two की यदि बात करें तो इसके लिए सही आंसर आप चुनेंगे उसी पैसेज से पढ़कर, तो सही आंसर होगा option number going to school. Question number तैंतीस की यदि बात करें तो काली बिलोंग टू क्या होगा? इसके लिए सही आंसर पैसेज से ही खोजना है, लिखना नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए आपके लिए सही रहेगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन का था how much was the paid the the catching each position snake, सांप को जो खरीदा गया था कितने रुपये दिया था? तो उसके लिए सही आंसर होगा डेढ़ सौ रुपया दिया था, ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस की बात करें तो synonym of the word popular is, इसके लिए पर्यायवाची शब्द क्या होगा ये आपको कह रहा है। तो इसके लिए चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन को चुनना है, तो करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर डी आपके लिए सही रहेगा। आइए क्वेश्चन नंबर देखते हैं नेक्स्ट में, तो यहाँ एक पैसेज दिया है, इस पैसेज को पढ़ना है और नीचे में जो क्वेश्चन दिया है इसका जवाब सवाल इसी से करना है। तो चलिए इसको देखते चलते हैं कि आखिर इसको हम क्या लिखना चाहिए। तो इसी पैसेज को पढ़कर आपको लिखना होगा। तो देख रहे हैं क्वेश्चन यहाँ पर साफ सुथरा लिखा हुआ है कि द पैसेज इज अबाउट, यानी ये पैसेज किसके बारे में लिखा हुआ है। तो ये लिखा है कि ईश्वर दहिया, यानी ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। आइए क्वेश्चन नंबर सैंतीस की बात करें तो Sakshi Malik is from, Sakshi Malik कहाँ से हैं? तो इसका सही आंसर होगा रोहतक डिस्ट्रिक्ट से थे, तो ये आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आइए क्वेश्चन नंबर देखें नेक्स्ट में, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दिया हुआ है कि इसके सही answer who was Sakshi coach, इसके साक्षी कोच के कौन थे? इसके लिए सही आंसर होगा option number A. Next question की बात करें the given passage is from the chapter, यानी इस पैसेज में किस चैप्टर से उद्धरण किया गया है? तो इसके लिए सही आंसर होगा option number C, champion women से ये कहानी को लिया गया है। अब देखें कंप्लीट द फॉलोइंग नोट्स यहाँ पर दिया हुआ है, इसको पढ़ते हुए आपको लिखना है कि आखिर इसका सही आंसर क्या होगा। ऐसे ही आपके क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम में बच्चों देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से अभी आप अपना प्रैक्टिस को शुरू कर दें। तो इसके लिए सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा, ये एक नोटिस है। 42 क्वेश्चन की यदि बात करूं तो इसके लिए सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ से यदि बात करूँ इसको पढ़ते हुए ही आपको लिखना है। तो 43 क्वेश्चन की यदि बात करते हैं तो इसके लिए सही आंसर कौन सा होगा, जल्दी से अभी आप चुनें। तो करेक्ट आंसर होगा बच्चों ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा, क्योंकि आपको लिखना है उसी पैसेज से। और यहाँ पर देखें 44 क्वेश्चन की बात करें तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और 45 क्वेश्चन की बात करें तो ऑप्शन नंबर रहेगा C, head boy is right answer. अब कहता है कंप्लीट द फॉलोइंग लेटर, यहाँ पर कुछ लेटर लिखा हुआ है, इस लेटर को पढ़ते हुए लिखना है कि कौन कौन सा वाक्य यहाँ पर शब्द लिखना है जो कि ये लेटर कंप्लीट हो जाएगा। तो ऑप्शन देख रहे हैं आपके पास 46 नंबर है, तो यहीं से आपको ढूंढते हुए लिखना है। तो करेक्ट आंसर होगा option number B, dear Raman is right answer, क्योंकि ये एक पत्र लिखा जा रहा है। तो इसी तरह से 47 नंबर क्वेश्चन की यदि हम बात करें तो यहाँ भी आपको लिखा जाएगा option number C, meet is right answer, क्योंकि पत्र के माध्यम से आपको लिखना है। क्वेश्चन नंबर 48 की यदि बात करें तो ये ऑप्शन नंबर डी आपके लिए बच्चों सही रहेगा। और 49 क्वेश्चन की बात करें तो इसके लिए ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो 50 नंबर क्वेश्चन जो ऐसे 50 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, इसके लिए सही आंसर होगा option number A is right answer. प्यारे बच्चों, उम्मीद है आज का क्लास आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहा होगा। नेक्स्ट क्लास में हिंदी, विज्ञान, ज्योग्राफी सभी के लिए क्वेश्चन लेके आएंगे। तो प्यारे बच्चों डिस्क्रिप्शन में देखें, सारी वीडियो पड़ी हुई है, वहाँ से जाके एक एक करके देखें। वीडियो को शेयर जरूर करें और आप अपना अभ्यास अभी से शुरू करें। Thank you for watching my video.